हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में गर्मा गर्म कुरकुरे क्रिस्पी मिर्ची एंड एग भज्जी बनाने की रेसिपी, जिसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी चटपटा सा ये बनता है और बहुत मज़े का लगता है। चलिए कैसे बनाना है इसको सीख लेते हैं। तो सबसे पहले इसको बनाने के लिए मिर्ची जो भज्जी बन रही है उसके लिए मैंने मोटी हरी मिर्चें ली हुई हैं, जो कि तीखी बिल्कुल भी नहीं होती हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमें मिर्ची को अच्छे से वॉश कर लेना है और उसके बाद में इसको बीच से कट कर लेना है। कट करने के बाद में थोड़ी इनकी सीड्स होती हैं जो कि बिल्कुल तीखी नहीं होती हैं, तो आप उनको निकाल कर साइड पे कर सकते हैं और बस अभी इसको कर कर साइड पे कर लीजिए। नेक्स्ट स्टेप में हमें लेनी है फ्राइंग पैन, जिसमें हमें वन टेबल स्पून ऑयल डालनी है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाती है ना तो इसको अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए और इसमें डालिए आलू। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 250 ग्राम आलू लिया हुआ था, जिसको मैंने बॉयल कर लिया, प्लस उनका छिलका हटाकर मैंने इसको मैश कर लिया है। और अब ये जो गर्मा गर्म तेल थी ना, इसमें ये अच्छे से मिल गए हैं। तो अभी इसमें हमें मसाले ऐड करने हैं। तो अब इसमें मैं सबसे पहले नमक डाल रही हूँ वन एंड हाफ टी स्पून, भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, मिर्ची पाउडर वन टीस्पून, साथ ही धनिया पाउडर मैं इसमें वन टीस्पून ऐड कर रही हूँ। और अब इसमें मैं कुछ चटपटा फ्लेवर ऐड करूँगी, जिसके लिए अमचूर powder half teaspoon, plus इसमें मैं चाट मसाला पाउडर वन टीस्पून ऐड कर रही हूँ। नमक चाट मसाला बिल्कुल बैलेंस हो जाएगा और बहुत चटपटा टेस्ट आएगा। तो क्योंकि मिर्ची हल्की सी स्पाइसी के लिए मैंने रेड चिली डाली है, प्लस जो भी तीखापन आएगा ना वो मिर्ची का अपना फ्लेवर रहेगा और इसमें मैंने चटपटा फ्लेवर दिया है जो कि अमचूर और चाट मसाला से आता है। तो आलू में ये दोनों चीज़ें अगर डल जाते हैं तो आलू का मज़ा बहुत अच्छा हो जाता है। और ये आलू की स्टफिंग मिर्ची भज्जी के लिए है, तो इवेंचुअली हमारी पकौड़ी या भज्जी बहुत टेस्टी बनेगी। थोड़ा सा जब ये मिल गया है तो इसमें हमें हरा धनिया भी ऐड करना है और डालकर इसको अच्छे से मिलाकर मिक्स कर देना है। तो अब हमारा बेसिकली आलू का ये जो मसाला है अब रेडी होने वाला है। देख रहे हैं आप कि मैं इसको लगातार फ्लेम हाई कर कर भून रही हूँ और जैसे जैसे भून रही है ये मसाला मिल रहा है और खुशबू बहुत प्यारी सी आ रही है। तो इस तरह से आपको भी मिर्ची भज्जी के लिए आलू का मसाला तैयार कर लेना होगा। बेसिकली ये हम स्टफ़ मिर्ची पकौड़े बना रहे हैं जो कि आलू की स्टफिंग के साथ में बन रही है। तो यहाँ पे अब जब अच्छे से आलू मिल गया है तो इसको लगातार से दो तीन मिनट तक भून लीजिए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आलू पे मसाला बिल्कुल अच्छे से लग गया है और अब यहाँ पे इसको मैं अच्छे से भून रही हूँ। जितने अच्छे से आलू को मसाले के साथ में भूनेंगे उतना अच्छा भुना हुआ फ्लेवर आएगा। तो अब ये मिर्ची का जो स्टफिंग है हमारा रेडी हो गया है। इसको अभी एक बोल में निकाल कर हमें साइड पे कर लेना है। जब तक ये मिक्सचर ठंडा हो रहा है उसके बाद में इसमें मैं एक बेसन का बैटर बना रही हूँ फ्रेंड्स, जो कि बहुत क्रिस्पी बैटर बनेगा और उससे पकौड़े बहुत ही कुरकुरे बनेंगे। इसके लिए मैंने अच्छी क्वालिटी का बेसन लिया हुआ है और इसमें मैंने लिया हुआ है नमक, मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर और इसी के साथ मैं इसमें कुछ और चीज़ें ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन दो से ढाई कप बेसन लिया हुआ है फ्रेंड्स और अब इसमें मैं अजवाइन थोड़ा सा डाल रही हूँ। अजवाइन इसमें डाइजेस्टिव प्रॉपर्टीज़ होती है तो ये डाइजेशन में हेल्प करेगा, प्लस फ्लेवर भी आता है। इसी के साथ इसमें मैंने वन टेबल स्पून बड़े चम्मच से राइस फ्लावर डाला है, जिससे ये जो पकौड़े बनेंगे बहुत बहुत क्रिस्पी बनेंगे। जब चावल का आटा इसमें अच्छे से मिला दिया है तो अभी इसमें हमें थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालना है और पानी डालकर इसका बिल्कुल स्मूथ सा बैटर बना लेना है। तो एक बार में पानी बिल्कुल भी नहीं डालें, इसको विस्कर से विस्क करते रहे और थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालें। पहले ये बिल्कुल टाइट सा होगा, उसके बाद में थोड़ा पानी और डालकर इसको लूज़ कर लीजिएगा और मैं आपको दिखाऊँगी, चेक कराऊँगी किस तरह का बैटर रहना चाहिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह का हमें बैटर बना लेना है और ये बैटर रनिंग कंसिस्टेंसी का तो नहीं है, कोटिंग कंसिस्टेंसी का बैटर है। बैटर बनकर साइड में हो गया है तो अब मैं ले रही हूँ मिर्ची जो कि मैंने स्टफ़ करनी है, जिसको मैंने कट कर कर रखा था, चीरा लगाया था, उसमें हमें हमारी आलू की स्टफिंग डाल देनी है। तो एक एक कर कर मिर्ची को थोड़ा ओपन करना है दोनों हाथ से और बस इसके अंदर आलू की स्टफिंग डाल देनी है और इसको अच्छे से भर देना है। ये इतनी मज़ेदार टेस्टी सी मिर्ची के पकौड़े बनते हैं ना फ्रेंड्स कि अगर आप इसको एक बार खाएँगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। तो इस ठंड के मौसम में गर्मा गर्म पकौड़े अगर बनाने हैं तो आप मिर्ची भज्जी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये लोकली मिर्ची अवेलेबल मिल जाए तो आप एक बार इनसे ये आलू भरवा पकौड़े ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है। थोड़ी सी स्टफिंग बच गई है तो मैं इसमें एक ट्विस्ट डाल रही हूँ जिससे इसी स्टफिंग से आप क्या कर सकते हैं, अंडे के पकौड़े बना सकते हैं। तो मैंने अंडे लिए जिसको मैंने बॉयल कर लिया है, दो हाफ्स में कट कर लिया है और अब ये जो आलू का मसाला था ना उसके ऊपर हमें लगा देना है। तो इस तरह से आप एक ही चीज़ों से दो तरह के पकौड़े बना सकते हैं। तो टू वेज पकौड़े बनाने के लिए आपको अगर मिर्ची के साथ साथ अंडे भी बनाने हैं तो अंडे के पकौड़े भी इस तरह से बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे भर लिए हैं, मिर्ची और अंडे इस तरह से रेडी कर लिया है। अभी हमें तेल गरम कर लेना है, बिल्कुल स्मोकिंग हॉट अच्छा गर्म होना चाहिए तेल। और एक कर कर मिर्ची के पकौड़े को हमें बैटर में डुबोना है और इस तरह से गर्मा गर्म डाल देना है तेल में। और जितना स्पेस आ रहा उतना ही डालिएगा, ओवर क्राउड नहीं कीजिएगा क्योंकि मिर्ची थोड़े बड़े साइज़ के जंबो जेट मिर्ची साइज़ है तो इसलिए ये बहुत अच्छा लगता है और बहुत ही मज़े का बनता है। तो यहाँ पे जो मिर्च की कोटिंग है ना वो हल्की हल्की गल जाएगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैंने देखिए चार पीस डाल दिया है, डालकर इसकी अब साइड चेंज कर रही हूँ और अब मीडियम फ्लेम पे इनको मैं फ्राई करूँगी क्योंकि मिर्ची अंदर तक कुक होनी चाहिए। बहुत ही चटपटा टेस्टी सा ये बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स और ये पकौड़ा बहुत ही मज़े का लगता है। एक बार आप भी ये मिर्ची पकौड़े ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रमज़ान के टाइम पे भी आप इसको बना सकते हैं फ्रेंड्स इफ्तार के लिए और ऐसे भी अगर नाश्ते पे आपको कुछ पकौड़ा खाने का मन हो रहा है तो आप ये मिर्ची पकौड़े ट्राई कीजिएगा। ये देखें, बहुत अच्छे से चार पाँच मिनट हो गए और ये दोनों तरफ़ से फ्राई हो गया है। कलर बहुत प्यारा बेहतरीन सा आ गया है, क्रिस्पी सा फ्राई हुआ है और आप कोटिंग देख सकते हैं कितनी परफेक्ट है। मिर्ची के ऊपर से कोटिंग हट नहीं रही है। तो इसी तरह की कोटिंग कंसिस्टेंसी का बैटर बनाकर आपको मिर्ची पकौड़े फ्राई करने हैं। अभी नेक्स्ट टाइप में, नेक्स्ट बैच में मैं जो गरम तेल था ना, उसमें अंडे के पकौड़े डाल रही हूँ। तो इस तरह से आप अंडे के भी पकौड़े बनाइएगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा लगता है। पूरा एक अंडे से भी आप इसको बना सकते हैं, पूरा आलू जो है कोट कर कर, नहीं तो आप आधे से भी बना सकते हैं। मैंने तीन अंडे लिए थे और तीन को हाफ में कट कर कर इस तरह से बनाया है, आलू का मसाला लगा कर और बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है। मैंने सारे डाल दिए। यहाँ पे जो बूंदी बन रही थी ना, उसको हमें निकाल कर अलग कर लेना है, वरना वो जल जाएगी। और बस इस तरह से हमें इसकी साइड चेंज कर देनी है और पाँच से छः मिनट तक इसको फ्राई कर लेना है। आप देख सकते हैं जो बेसन की कंसिस्टेंसी है ना, वो कितनी अच्छी है, जिसकी वजह से ये कोटिंग बहुत अच्छी हो रही है और उसकी वजह से क्रिस्पी बहुत अच्छा बनेगा। थोड़ा सा मैंने चावल का आटा डाला था फ्रेंड्स, इसके लिए ये क्रिस्पी बन रहा है। अगर आपके पास में चावल का आटा नहीं है तो सिर्फ बेसन से बनाइए या चावल के आटे की जगह पे ना आप थोड़ा सा चुटकी भर बेकिंग सोडा डाल दीजिएगा, उससे भी ये फुला फुला सा बनता है और क्रिस्पी बनेगा। मैंने बिना सोडा के बनाया है। और ये देखें, बहुत ही अच्छा कुरकुरा सा हमारा अंडे का पकौड़ा रेडी हो गया। बहुत टेस्टी लगता है, इसको भी निकाल लेती हूँ और बचा हुआ मिर्ची का पकौड़ा भी इसी तरह से फ्राई कर लेती हूँ। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म मिर्ची भज्जी और एक भज्जी बनकर तैयार हो गई है। कैसे लगा आपको मुझे ज़रूर बताइएगा। ट्राई कीजिए टमाटो केचप के साथ में, बस आप इसको सर्व कीजिए, बहुत ही मज़ा आ जाएगा। गर्मा गर्म इस ठंड के मौसम में गर्मा गर्म ये पकौड़े बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो अपने शाम को इंजॉय कीजिए इस तरह से पकौड़े बनाकर। कैसी लगी मुझे रेसिपी ज़रूर बताइएगा। मैं आपको अब इसको कट कर कर भी दिखाऊंगी फ्रेंड, जिससे आपको पता चलेगा कि ये अंदर तक कितने अच्छे से कुक हुए हैं और बहुत ही टेस्टी लग रहा है ये। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी फ्रेंड्स तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की लेटेस्ट रेसिपीज़ लेकर फिर मैं हाजिर होती रहूँगी। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.